अक्सर लोगों की ये शिकायत रहती है कि सरकारी दफ्तरों में काम कराना बहुत ज़्यादा मुश्किल रहता है, क्योंकि एक फाइल जो है एक डेस्क से दूसरे डेस्क में पहुंचने में महीने लगते हैं और समय पर काम नहीं हो पाता है, जिसके बाद सरकार को खरी खोटी सुननी पड़ती है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। ऐसे लोग, ऐसे अधिकारी जो नॉन परफॉर्मिंग है, यानी कि अपना काम सही ढंग से नहीं कर रहे हैं या जो भ्रष्टाचार में लिप्त पाए गए हैं, उनको समय से पहले रिटायर करने की बात जो है खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम स्टेट और यूटीज के यूनियन सेक्रेटरी से बैठक की। उन्होंने कहा कि वो अधिकारी जो दागी हैं और नॉन परफॉर्मिंग है, यानी कि अपना काम सही ढंग से नहीं कर रहे हैं, आप उनकी समय से पहले ही छुट्टी कर दीजिए। एक नियम का उन्होंने हवाला दिया जिसमें यह कहा जाता है कि 55 साल की उम्र के बाद जो है किसी भी व्यक्ति को रिटायर किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर बात ये देखने को मिल रही है, अक्सर लोग शिकायतें कर रहे हैं, अक्सर लोग कहते हैं कि समय पर काम नहीं हो पाता और प्रधानमंत्री ने दो टूक कहा है कि देखिए करप्शन की कोई जगह नहीं है सरकार में और सरकारी बाबू अगर कोई करप्शन करता है तो सरकार पर पूरी तरह से गाज गिरती है और लोग सरकार को ही करप्ट समझते हैं। इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि आप जो है हफ्ते में एक दिन लोगों की समस्याओं का निवारण करने के लिए निकालिए और मूल्यांकन कीजिए। आप देखिए कि कौन व्यक्ति नॉन परफॉर्मिंग है, कौन व्यक्ति जो है अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अगर हम अच्छे परफॉर्म करने वाले व्यक्ति को इनाम देते हैं तो जो व्यक्ति काम नहीं कर रहा है उसको समय से पहले जो है आप छुट्टी कर दीजिए।